नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। चलिए दोस्तों, आज मैं आपको किचन के बारे में बताऊंगा कि आखिरकार अगर आप घर बना रहे हैं तो जाहिर सी बात है हर घर की आवश्यकता होती है किचन, तो वो किचन किस तरीके से हम बना सकते हैं, कुछ गलतियां भी हुई है जिनको कि सुधार करके आप अपने घर में बनवा सकते हैं। जैसे कि सबसे पहले बात कर लेते हैं किचन के मेन एंट्रेंस यानी कि जो दरवाज़ा होता है वो तीन फीट चौड़ाई से कम नहीं होना चाहिए। चूँकि कुछ कुछ किचन अप्लायंस दोस्तों हमें इसके अंदर रखने पड़ते हैं, तो इसलिए तीन फीट तो हमें किचन का दरवाज़ा रखना ही चाहिए। बहुत से लोग क्या करते हैं कि बाथरूम का दरवाज़ा जिस तरह से अढ़ाई फीट का रहता है उस तरह से किचन का भी दरवाज़ा करते हैं। तो ये चीज़ें आपको थोड़ी सी जो है वो सोच समझ करके करना चाहिए। उसके बाद दोस्तों किचन की अगर दोस्तों सबसे पहले चौड़ाई की बात कर ली जाए तो किचन का चौड़ाई कभी भी आप छः फीट से कम मत रखिएगा। अगर स्लैब लगाना आपको तो दो फीट तो आपका स्लैब ही हो जाएगा। और जो ये खिड़की है दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे, मैं तो यही सजेस्ट करूँगा दोस्तों इतना पतला खिड़की अगर आप दीजिएगा, अगर इसमें स्लाइडिंग विंडो, चूँकि आजकल कॉपी पेस्ट का ज़माना है, ठीक है, आपको भी आपने भी कहीं ना कहीं सोचा होगा कि मैं भी स्लाइडिंग विंडो अपने खिड़की में लगाऊंगा, तो इतना पतला खिड़की दीजिएगा दो फीट अढ़ाई फीट का, फिर उसमें स्लाइडिंग विंडो अगर लगाते हैं आप तो उसमें मज़ा नहीं आएगा। तो और एक किचन में दो दो खिड़की देने का कोई आवश्यकता नहीं है दोस्तों। एक तरफ आपको सिंपल सा दीवार रखना चाहिए, ज़रूरत पड़ने पर वहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं दोनों साइड एग्जॉस्ट भी है, इतना ज़्यादा आवश्यकता नहीं है। अगर आप एक साइड का सोच दोस्तों सिर्फ और सिर्फ दीवार रखते हैं तो उसमें क्या कर सकते हैं कि चिमनी वगैरह लगा सकते हैं, ठीक है, जो कि आजकल जो मॉडर्न चिमनी आते हैं दोस्तों वो आपके जो भी जो भी भाप है या फिर धुआं है उसको खींच करके बाहर की तरफ वो दोस्तों बाहर की तरफ फेंक देते हैं। तो इसलिए चिमनी लगवाने के लिए भी आवश्यकता पड़ती है दोस्तों, इसलिए आपको जगह रखनी चाहिए। अगर खिड़की लगवा देंगे तो चिमनी लगाने में जाहिर सी बात है आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम तो आएगा ही आएगा। दूसरा चीज़ है दोस्तों, ये जो सिंक है, सिंक को हमेशा एक कॉर्नर में ही रखना चाहिए। और जो स्लैब का चौड़ाई है दो फीट मैंने बता दिया। मोटाई की बात कर लेते हैं दोस्तों, दो से अढ़ाई इंच का जो मोटाई है वो स्लैब का होना चाहिए। स्लैब दोस्तों नीचे फर्श से अगर दोस्तों देखें तो आपको कम से कम दो फीट दस इंच या फिर तीन फीट मैक्सिमम, उससे ज़्यादा आपको हाइट जो है वो नहीं रखनी चाहिए। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे मिस्त्री ने एक गलती किया है यहाँ पे ढालने में, आप देख सकते हैं उधर कितना मोटा जो है वो स्लैब ढाला गया है, ठीक है। और इधर से देखेंगे दोस्तों धीरे धीरे पतला होते गया है। और यहाँ पे देखेंगे दोस्तों तो हद ही हो गया है। यहाँ पे निचला पोर्शन अभी प्लास्टरिंग भी नहीं हुआ है और अभी से दोस्तों ये उखड़ना झड़ना स्टार्ट हो गया है। अगर इसमें प्लास्टरिंग भी किया जाए तो ये प्लास्टर भी क्या होगा कि मोटा प्लास्टर होने की वजह से झड़ जाएगा। तो इसलिए इसमें डबल कोटेड प्लास्टर तो काम चलाऊँ किया जा सकता है, दो कोट में प्लास्टर करना होगा। लेकिन दोस्तों इस तरीके का काम से आपको बचना चाहिए। इसमें भी दोस्तों बीस एम एम का जो कवर ब्लॉक है दोस्तों उसको आपको इस्तेमाल करना चाहिए, ताकि दोस्तों जो आपका लोहे का सरिया रहे वो क्या हो कि बीच में रहे, दोनों साइड से कंक्रीट उसमें अच्छे तरीके से उसको पकड़ ले। और दोस्तों इसके हाइट को जिस तरह से मैंने बताया कि तीन फीट से ज़्यादा आपको नहीं रखना है, चूँकि इस पर खड़े होकर के काम करने में उसके बाद दोस्तों परेशानी आना स्टार्ट हो जाता है। दोस्तों किचन का जो स्लैब ढालने का जो प्रोसेस होता है उससे पहले ही आपको एक चीज़ डिसाइड कर लेना चाहिए कि क्या आप कन्वेंशनल किचन बनवाना चाहते हैं या फिर दोस्तों मॉडुलर किचन बनवाना चाहते हैं। चूँकि मॉडुलर किचन जो भी आजकल बन रहे हैं दोस्तों उसमें स्लैब ना ढाल करके डायरेक्ट पत्थर का ही काम स्लैब के बजाय दोस्तों किया जा रहा है। तो इस चीज़ का ध्यान देंगे तो आपका पैसा भी बचेगा और समय की भी बचत होगी। तो फिर मिलते हैं किचन बनाने से संबंधित और कोई जानकारी चाहिए कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। धन्यवाद।